आज Kejriwal की डाइट और दवा को लेकर दिल्ली की राउस एवेन्यू कोर्ट फैसला सुनाएगी, तो दूसरी तरफ दिल्ली हाई कोर्ट से भी एक बड़ी खबर आई है। बड़ी खबर यह है कि दिल्ली हाई कोर्ट ने आज Kejriwal से जुड़ी एक पीआईएल यानी कि जनहित याचिका को खारिज कर दिया। याचिका में Kejriwal को उनके खिलाफ ईडी, सीबीआई और दिल्ली पुलिस द्वारा दर्ज सभी आपराधिक मामलों में असाधारण अंतरिम जमानत देने की मांग की गई थी। साथ ही सुनवाई लंबित रहने तक अंतरिम राहत के तौर पर Kejriwal को जेल में नहीं बल्कि सरकारी आवास में हाउस अरेस्ट में रखने की मांग की गई थी। इस याचिका को खारिज करते हुए हाईकोर्ट ने कहा है कि इस मामले में याचिकाकर्ता का सीधे तौर पर कोई लेना देना नहीं है। राहत के लिए Kejriwal खुद याचिका दायर कर सकते हैं। हाई कोर्ट ने याचिकाकर्ता पर 75,000 रुपए का जुर्माना भी लगा दिया है। और दीपक रावत हमारे साथ बने हुए। दीपक, ये याचिकाकर्ता कौन है जिन्होंने ये मांग की थी कि जब तक ये पूरा मामला लंबित है, सुनवाई में है, Arvind Kejriwal को घर पर ही हाउस अरेस्ट करके रखा जाए, और क्या रुख रहा कोर्ट का?
देखिए, जो जानकारी मिली है, एक वकील हैं जिनकी तरफ से जनहित याचिका दाखिल की गई थी और सीधे तौर पर यह कहा जा रहा था कि Arvind Kejriwal को जेल से ही सरकार चलाने की इजाज़त दे देनी चाहिए और वो जेल से ही सरकार चला पाएँ, या फिर अगर इसकी ज़रूरत पड़ती है, कोर्ट को लगता है कि नहीं चला पाते, तो उनको कम से कम अंतरिम राहत देनी चाहिए और ताकि वो अपने घर से जो है वो सरकार चला सकें, भले वो अपने घर के भीतर ही रहें। लेकिन इस पूरे मामले में aam aadmi party के वकीलों ने भी अपनी बात रखी। उनका ये कहना था कि इस तरह की जनहित याचिकाएं कई सारी लगाई जा रही हैं, जिसके चलते जो है अलग अलग जो है विरोधाभास लोगों के सामने नजर आ रहा है। इससे पहले भी 2-3 याचिकाएं लगाई गई थी जिसमें यह कहा गया था कि Arvind Kejriwal को बिल्कुल भी राहत नहीं देनी चाहिए, उनको इस्तीफा दे देना चाहिए, उनकी जगह किसी और को मुख्यमंत्री बनाना।
बिल्कुल, कई तरह की याचिकाएं सामने आई। याचिका ये भी आई कि उनको पद से भी हटाया जाए, और इन सब के बीच जो आज याचिका लगी थी उसे हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया। बहुत शुक्रिया दीपक आपका जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए।
ABP News आपको रखे आगे।